हेलो, कल अपने किया था है, इकोलोजी का परेच्चे इंट्रोडक्शन टो इकोलोजी, उसी के कंटिनेशन में आज अपने करते हैं, स्कॉप आफ इकोलोजी पारिस्थिति की का कार्य चेत्र या व्याप्ति पारिस्थिति की का बहुशे बहुत व्यापक है, पारिस्थिति की सिदान्तों के द्वारा प्राकर्तिक समुदाई के विबिन संबंदों को समझने में साहिता मिलती है, पारिस्थिति की को वर्तमान में एक विज्ञान के रूप में जना जाता है, क्योंकि इस विज्ञान का सम्मन्द बहुतिक एंजयविक वातवर्ण से अतिगनिस्ट होने के कारण जीव विज्ञान की विबिन शाखाओं जैसे मौरफोलोजी, फीजियोलोजी, जेनेटिक्स, एम्ब्रियोलोजी तथा अन्य मुक्य विज्ञानों जैसे रसाइन विज्ञान का गौल विज्ञान तथा भू गौल हादी से अतिगनिस्ट सम्मन्द है पारिस्थितिकी सिद्धानतों के द्वरा प्राकर्तिक समुदाय के विबिन सम्मन्दों को समझने में सायता मिलती है इस शाखा के अनेक प्रायोगिक उप्योग ग्रेशी, भागवानी लिम्नोलोजी, मत्से विज्ञान, पैस्ट कंट्रोल, टॉक्सिकोलोजी, पॉलिशन कंट्रोल, आदी में देखने को मिलते हैं सामने तेह इस विज्ञान के छेत्र का दिन निम्न प्रकार से किया जा सकता है नमर एक फीजिको केमिकल स्कॉप बोतिक रासाइनिक व्यप्ति परिश्टितिकी के अंतरगर्त वातावर्ण के अनेक बोतिक व्यरासाइनिक कारक जैसे तापकरम, प्रकाश, हुमिनिटी, लवन्ता, पियच, मान, तदा, जल, धल में पस्तिक अन्यरासाइनिक तत्व, अधिक अधियन, अतिमहत्वकूर्ण माना जा गया है क्योंकि ये कारक जिवदारियों पर अत्य अधिक प्रभाव डालते हैं प्रते एक जन्तु के लिए जे दिन बहुत एक वेरासाइनिक कारकों का उचित मात्रा में होना आवचेट है दुजरा है, पांडिकेश, पॉक्स, प्रिमानाथ में ज्यापकूर्ण इसके प्रते हैं जीवें की जन्नात्वा, आबादी के जन्तु का संच आत्मत हैं, मात्रा आत्मत अधिया जाता है प्रत्रा है, प्लाकिकेशन को वर्गी करन आत्मत ज्यापकूर्ण दुजरा है, ज्यापकूर्ण ज्यापकूर्ण वर्गी करन इसके जिवें की ज्यापकूर्ण नान मंतन वर्गी को दियाता है next अजसे साय Biological 4 Javish Yati जिजिन समुदायां जीगों की परिटिस्ट्री इंद्रिया प्रतिक्रियां की परनाम कृष्ट रूर रूरी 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 रूर्ट रूरी Javish Yati जो समिदाई इसे सब्सक्रेक्ष शबाई है। अधर जैविट कार्भाटन तर्फ लिए परणियोटी के इसे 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 सब्सक्रेवाई है। अधर है। जीवदारियों में वातवन से परवाविष भणर ज्यून को सब्वाविष से परवाविष होती है। मैं तो नहीं वातावं सी अरशे नक्ताव जातने उत्मों को जातने हैं हनुपूशन परिवर्षन की जिए लिए जिए पहतार प्रकार लखतार तावार अधुन परिवर्षन की एक्रिधिक गुटं मुट्यू जिलते हैं कर फिर अगेम मैंरि प्रेब स्थे मुट्यूजिता जानकरिषिते ho Доुवर थार हटार अनुल प्रेबिस्मों पेयटिक आपकेने प्रशंग नहीं। योग जातन जेवादारी इसलीन दिजार विद्धर हाथे ही एक है योग जातन नर्ख को जातन हूं को इसली इस सब्सक्राई जी पारिष्टी की ता अन्वन स्टाइए है व्लुपास्णी नियुकर मंद है अन्य हम्बावी मेल फ्रूर लागठे पारिक वोकेवल जीवन विग्यान की सीमा में ही प्रतिबंदित नहीं किया जा सकता क्योंकि इसके अंतरगत लगवग सभी विग्यानों से कुछ नकुछ ग्यान एकतरित किया गया है फूर एकजम्पल मुदार्ण के लिए किसी जीव के पिर्थवी पर वरतमान या बूत कालिक विस्तरण के अद्यन में बूगोल जीवाशिम विग्यान के ग्यान की आवशिकता होती है इसी प्रकार मुरदा विग्यान अधाद सौयल साइंस मुरदा दाधा जीवों के संबंदों को समझने में साहिता देती है किसी विग्यान को पूर्णता की ओर ले जाने के लिए मात्रिकर्ट आँकड़ों को एकतरित कर उनका करमबद विस्टिलेशन आवशिक है इस परकार परिस्तितिके में भी गणित वस संखेकी का बहुत मैतो है मानो का एक जीव के रूप में अध्यन करने के कारण परिस्तितिकी के गेरे में अन्य विशे जैसे मानो विग्यान अताथ एंत्रोपोलोजी, समाज विग्यान, सोशियलोजी तदा अर्थ सास्तर एकोनोमिक्स भी आ जाते हैं इस परकार परिस्तिके की अपने अपने में ही एक महतुपूर्ण विग्यान है इस परकार परिस्तिकी अपने आप में ही एक महतुपूर्ण विग्यान है जो विभिन चेत्रों के विज्ञान से सदैव निक्टता बनाए रहती है इस विज्ञान की सिमाओं का निर्दारण नहीं किया जा सकता इसी कारण इसका चेत्र वियापक या विस्तरित है यह तो थे एकलोजी के स्कॉप अब आते हैं सिग्निफिकेंस ओफ एकलोजी का महतु क्या है पारिस्तिति की गियान मानो जाती के लिए अत्यंत महतु पून है मानो अपने बोजन, कपड़े, दवाउं वे अन्यावशिक वस्तूं के लिए सदैव प्रकर्ति वे वातावर्ण के विबिन, जीवधारियों और एजविकटकों पर नेरबर रहता है आते हैं पारिस्तितिकी का महतु कई जीवन को स्वस्त बनाने के लिए जीवन को सचारूरूप से चलाने वे उसको सवस्त रेकने के लिए फारिस्तितिकी का बहुत अधिक मेरत हुरता है इसे बरकार आर्थिक समझाओं के समधान के लिए आर्थिक गत्विदियां जो है वो भी एकोलोजी पर डिपेंड होती है जन सिंक्या नियंतरण के लिए भी परस्तितिकी का अध्यन मेर्ट पूर्ण होता है परियावरन पर्दुशन वहन का निर्दारण विबिन परकार के जो पर्दुशन होते हैं उनको उनका निर्दारण करना उनको दूर करने के उपाय बताना ये सारी चीज़ें एकोलोजी के अंदर होती है इसलिए ecology का महत तो जो है मनुश्य के लिए बहुत अधिक है तो ये ecology की scope और significance है